नौवां महीना में अगर आपको ये सारे सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं तो जल्दी अब आपकी डिलीवरी होने वाली है। Welcome to Indian mom care channel. मैं हूँ ऐश्वर्या, जहाँ पे मैं अपने pregnancy और लोगों की क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करती हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नवा महीना शुरू होता है। नवा महीना के पहले ही क्या होता है कि जो बेबी का हेड डाउन है वो हो चुका होता है बहुत सारी महिलाओं में। अगर बहुत सारी महिलाओं में अभी भी हेड डाउन नहीं हुआ है तो हो सकता है कि डिलीवरी के दस दिन पहले या पंद्रह दिन पहले भी हेड डाउन हो सके। इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है कि अब तक हेड डाउन नहीं हुआ है, नवा महीना शुरू हो चुका है, लेकिन क्या आगे भी हेड डाउन नहीं होगा। बहुत सारी महिलाओं में डिलीवरी के दस दिन पहले, बीस दिन पहले भी हेड डाउन पोजीशन बच्चे ने ले लिया है। तो नौ महीना हेड डाउन पोजीशन, सबसे पहले ये कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या चाहिए होता है, तो हेड डाउन पोजीशन में बच्चे का रहना ज़रूरी होता है। हेड डाउन पोजीशन हो चुका है। अब आपको धीरे धीरे वो डिलीवरी वाले जो symptoms हैं उभरने शुरू हो जाएंगे। डिलीवरी के क्या symptoms होते हैं, जो पहली बार माँ बन रही हैं उनको हो सकता है कि ये पहचानने में थोड़ा सा भूल हो जाए या फिर समझ में ना आए कि जो वो symptoms महसूस कर रही हैं कि क्या वो डिलीवरी होने के साइन हैं। चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले जो symptoms होता है वो होता है कॉन्ट्रैक्शंस को लेके, पेन को लेके। जो पहली बार माँ बनती हैं वो लेबर पेन को नहीं पहचान पाती हैं। लेबर पेन को दो कैटेगरी में बांटा गया है, एक है ट्रू लेबर पेन, एक है false labour pain. False labour यानी कि झूठा, ट्रू मतलब सच्चा। जो सच्चा है वो अंत तक आपके साथ रहेगा, यानी कि जो सच्चा लेबर पेन शुरू हो रहा है वो डिलीवरी तक, जब तक डिलीवरी नहीं हो जाती है तब तक वो लेबर पेन बना रहेगा। फॉल्स लेबर पेन तुरंत आएगा, छू हो जाएगा, छू मंत्र हो जाएगा, फिर शायद अगले दिन आए या तीसरे दिन आए, ये होता है। फॉल्स लेबर पेन आता है, बिल्कुल कुछ सेकंड्स में, कुछ सेकंड्स रहता है, फिर गायब हो जाता है। नेक्स्ट जो है डिस्चार्जेस को लेके। डिस्चार्जेस में कई महिलाओं का जो डिलीवरी होने वाली होती है उस वक्त आखिरी कुछ दिनों में उनके डिस्चार्जेस बढ़ जाते हैं, डिस्चार्जेस ज़्यादा होने लगते हैं। वो डिस्चार्जेस ये भी हो सकता है कि म्यूकस प्लग आपका निकल गया है, उसके भी वो डिस्चार्जेस हैं। तो डिस्चार्जेस पे आपको इसलिए ध्यान देना है कि डिस्चार्जेस क्या ब्लीडिंग स्पॉटिंग टाइप की हो रही है। अगर स्पॉटिंग टाइप की हो रही है तो इसका मतलब म्यूकस प्लग निकल गया है और डिलीवरी बिल्कुल पास है। उसके बाद थर्ड जो ये है, बहुत सारी महिलाओं को लूज लूज़ मोशन जो है वो शुरू हो जाता है। लूज़ मोशन से आपको घबराना नहीं है, ये नहीं सोचना है कि क्या हो गया, डिलीवरी होने वाली है और लूज़ मोशन की प्रॉब्लम शुरू हो गई है, लेकिन नहीं, ये एक symptoms होता है, एक साइन होता है कि आपकी डिलीवरी हो सकता है कि एक हफ्ते में, पाँच दिन में, छः दिन में, इस तरीके से आपकी डिलीवरी अब कभी भी हो सकती है। तो लूज़ मोशन एक डिलीवरी का साइन माना गया है। बार बार यूरिन के लिए जाना, वैसे पूरे pregnancy में तो यूरिन की प्रॉब्लम होती है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, बार बार यूरिन पास करने के लिए जाना, लेकिन जब डिलीवरी होने वाली रहती है तो ये frequent urination, frequent frequent urination हो जाता है, मतलब कि बार बार जाना पड़ता है आपको, कई बार जाना पड़ता है, क्योंकि बेबी ने जब हेड डाउन किया है तो यूरिन ब्लेडर पर उसके सर का भार, उसके पीठ का भार इस तरीके से लग रहा है, उसका पूरा भार यूरिन ब्लेडर पर पड़ रहा है। तो क्या होता है कि बार बार यूरिन के लिए आपको जाना पड़ सकता है। जब बेबी हेड डाउन कर लेता है और जब ड्रॉपिंग उसकी होने लगती है नीचे की ओर, खिसकना शुरू कर देता है नीचे की ओर, तो क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्शंस आपको आने शुरू हो जाते हैं। वो कॉन्ट्रैक्शंस कई बार प्राइवेट एरिया पार्ट पे भी आपको कॉन्ट्रैक्शंस महसूस होंगे, बिल्कुल टीसन जैसा, चुभन जैसा आपको दर्द महसूस होगा और कुछ मिनटों, कुछ सेकंड्स के लिए वो आपको दर्द महसूस हो रहा है। तो ये भी एक डिलीवरी होने का सिम्टम्स है कि आपकी डिलीवरी जल्द ही होने वाली है। इमोशनल कुछ सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि आप बिल्कुल अनकॉन्शियस फील कर रही हैं, पेट बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ फेंका हुआ, निकला हुआ लग रहा है, बिल्कुल पेट एक जगह आपको बाहर लग रहा है और बाकी बॉडी पीछे लग रही है। मतलब जो पहचान जाएंगे, जिन्होंने एक्सपीरियंस किया है pregnancy, वो पहचान जाएंगे कि वो पेट का जो आकार है वो डिलीवरी होने वाली है, इस तरीके से हो गया है। तो पेट के आकार में भी चेंज हो जाता है डिलीवरी जब बिल्कुल पास होती है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।